Hey, what's up guys? Ujjwal here. I'm a streamer and member of the Omen Squad. Welcome to my video series to help you get good at Minecraft. Today in this video मैं आपको बताने वाला हूं best tips and tricks for beginners. अगर आप लोग Minecraft स्टार्ट करने जा रहे हो या फिर आपने Minecraft अभी अभी खेलना शुरू करा है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा स्पेशल होने वाली है। तो चलो देरी किस बात की, शुरू करते हैं। टिप नंबर वन, तो देखो गाइस, Minecraft में ना बहुत क्यूट क्यूट एनिमल्स के साथ साथ बहुत डेंजरस मॉन्स्टर्स भी होते हैं जो कि आते हैं रात को। इसीलिए रात होने से पहले हमें अपने लिए एक शेल्टर बनाना है और थोड़ा बहुत खाना इकट्ठा करना है ताकि हम लोग उनसे सर्वाइव कर पाएं। और वो सब इकट्ठा करने के लिए हमें थोड़े बहुत टूल्स की जरूरत पड़ेगी, जैसे कि पिकैक्स हो गई, स्वॉर्ड हो गई, एक्स हो गई। और ये सब हमें कहां से मिलेगी? हमें खुद बनानी है। और बनेगी कैसे? लकड़ियों से। तो सबसे पहला काम है अपना ट्री कट करना। अब ट्री कट करने के बाद जो हमें वुडन लॉक्स मिले हैं इसको हमें कन्वर्ट करना है वुडन प्लैंक्स में, और उन प्लैंक्स से हमें बनानी है क्राफ्टिंग टेबल। और जो भी कुछ हमें बनाना है वो हम लोग इसमें सर्च करके बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप लोग देख पा रहे हो मैंने wooden sword, wooden axe, wooden pickaxe सब कुछ बना लिया अपने लिए। अब सब कुछ बना ही लिया है तो क्यों ना हम लोग चल के थोड़ा बहुत खाना भी इकट्ठा कर लेते हैं। और वो इकट्ठा करने के लिए मुझे इन एनिमल्स को मारना होगा। पर हाँ, ध्यान रखना कि अगर आपको आसपास कोई हनी बी मिले तो उसे मत मारना, वरना जब वो आपको मारेगी तो बहुत देर तक दर्द होगा। अब खाना इकट्ठा करने के बाद हमें उसे कच्चा नहीं खाना है। अगर हम लोग उसे कुक करके खाएंगे तो वो और भी ज्यादा हेल्दी हो जाएगा। अब कुक कैसे करना है उसके लिए हमें बनाना पड़ेगा फर्नेस, और फर्नेस बनता है स्टोन से। तो खूब सारे स्टोन तोड़ के इकट्ठे करते हैं। हम्म, तो पूरे एट कॉबल स्टोन इकट्ठे करने के बाद हम लोग क्राफ्टिंग टेबल से एक फर्नेस को क्राफ्ट कर सकते हैं और उसमें फूड कुक कर सकते हैं। बट फूड कुक करने के लिए कोल भी तो चाहिए होता है ना, तो इसमें फूड डाल के पीछे से कोल इकट्ठा करते हैं। अब कोल भी इकट्ठा हो गया है, इस कोल को लाके अपने फर्नेस में डालते हैं ताकि सारा का सारा खाना पकना स्टार्ट हो जाए। ऑल राइट, तो थोड़ी देर वेट करने के बाद अपना सारा का सारा खाना पक चुका है। अब हम लोग इसे फर्नेस से निकाल के खा सकते हैं और अभी ये काफी ज्यादा हेल्थी है। इतना करने के बाद हमें जाना है यहाँ से आगे। बट वेट, अपना सामान लेना मत भूलना भाई, ये इंपॉर्टेंट होता है यार, बार बार ही थोड़ी बनाएंगे इसे, तो जाते समय सामान ले लेना। अब इतना सब कुछ करने के बाद आप लोग एटलीस्ट एक डे तक तो सर्वाइव कर सकते हो, बट घर के बाहर नहीं, घर के अंदर। पर आपके पास तो अभी घर ही नहीं होगा ना, तो वेट, घर नहीं बनाना, हमें बस एक छोटा सा शेल्टर बनाना है सिर्फ एक नाइट के लिए। अब थोड़े बहुत डर्ट एंड स्टोन तोड़ के आप लोग इतना एरिया बना लो कि आप यहाँ पे अपना बेड रख के सो सको। बट हाँ, ध्यान रखना अपना गेट लगाना मत भूलना, वरना ज़ॉम्बी अंदर आ जाएंगे और अंदर आके आपको मारेंगे। और गेट बंद भी कर देना। और ये वाला जो बेड है इसको यहाँ पे रखकर आप सो सकते हो। और आप लोग जैसे ही बेड पे प्यारी सी नींद लोगे वैसे ही रात से दिन हो जाएगा और आप लोग सभी मॉन्स्टर्स से बच जाओगे। अब आप लोग इस तरीके से फर्स्ट डे तो मॉन्स्टर्स से छुप के सर्वाइव कर लोगे, पर अब आपको बनाने होंगे आर्मर्स। कब तक छुपोगे, उनको पीटना भी तो है, और पीटने के लिए चाहिए आर्मर्स। और आर्मर बनाने के लिए सबसे बेस्ट है स्टार्टिंग में आयरन आर्मर, क्योंकि आयरन ढूंढना बहुत ज़्यादा आसान है। हमें बस कोई भी केव या फिर रिवीन ढूंढनी है, उसके अंदर छलांग मारनी है और जो भी आयरन मिले उसे तोड़ के इकट्ठा करना है। पर याद रखना, आयरन तोड़ने के लिए हाथ नहीं, स्टोन पिकेक्स की जरूरत पड़ती है, तो स्टोन पिकेक्स बना के जाना। तो खूब सारा आयरन इकट्ठा करने के बाद जब आप लोग वापस आओगे तो आपको इस आयरन को भी फर्नेस में डाल के स्मेल्ट करना होगा। फिर उसके बाद जो आपको आयरन इंगट मिलेंगे उससे आप लोग पूरा आर्मर बना सकते हो और सारे के सारे आयरन के टूल्स भी बना सकते हो जो कि बहुत ज्यादा पावरफुल होते हैं। इतना करने के बाद आप लोग बन जाओगे एक वॉरियर, और अब आपको ज्यादा किसी से डरने की जरूरत नहीं है। पर हाँ, किसी से लड़ने मत चले जाना, क्योंकि यहाँ पे और भी डेंजरस मॉन्स्टर्स हैं जो कि आपको एक बार में ही मार सकते हैं। तो बेटर यही होगा कि पहले आप एक विलेज ढूंढ लो, क्योंकि यहाँ पे जो गांव होते हैं ना उसके अंदर बहुत सारी चीजें होती है जो कि हमारे काम आने वाली है। तो आप लोग को अपने साथ थोड़ा बहुत खाना रखना है और एक ही डायरेक्शन में सीधे सीधे चलते जाना है। थोड़ी देर में आपको कोई ना कोई विलेज तो जरूर मिल जाएगा। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो, सामने एक बहुत बड़ा विलेज आ चुका है जिसमें बहुत सारे घर हैं। और इससे मत पंगे लेना, ये गोलेम है, ये यहाँ का बॉडी गार्ड है यार, इसको क्यों ही मारना है। यहाँ पर जितने भी लोग हैं उन सब के घर से आप चोरी कर सकते हो और आपको कोई पुलिस भी नहीं पकड़ेगी। अब विलेजर्स के घर से छोटी मोटी चोरी करने के बाद ना यार थोड़ा काम आपको खुद भी करना चाहिए। तो अब जो मैं आपको बना के दिखाने वाला हूँ यह है स्टार्टर फार्म, और अगर आप इसे बनाते हो तो आपको बिल्कुल भी फूड की कमी नहीं पड़ने वाली। और इसे बनाने के लिए हमें बस एक चेस्ट बनानी है, एक हॉपर बनानी है, फिर उसको कुछ इस तरीके से आपको सेट करना है जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो। और इसके अंदर ना हम लोग हर एक एनिमल को ला के फंसाएंगे और उनसे बहुत सारा खाना लेंगे। अब जैसे ये पिग है, इसको कैरेट खाना पसंद है, और अगर मैं इसे अपने हाथ में कैरेट दिखाऊंगा ना तो ये मेरे पीछे पीछे भागा चला आएगा। लेकिन इस बेचारे को क्या पता कि हम लोग इसे अपना खाना बनाने के लिए यहाँ पर लाए हैं। ब-, बड़ा जिद्दी था भाई ये, अंदर ही नहीं जा रहा था, उठा के फेंका है मैंने इसको। तो अभी एक से कोई काम नहीं होगा, हमें दो पिग यहाँ पे चाहिए होंगे। पर ध्यान रखना कुछ कुछ पिग बहुत चालू होते हैं, हमें ही फंसा देते हैं ट्रैप में। तो अब इतना करने के बाद आप लोग को इन्हें बस खाना खिलाते जाना है, फिर ये ब्रीडिंग करेंगे और जैसे जैसे इनकी जनसंख्या बढ़ेगी वैसे वैसे आप लोग को यहाँ पे खाना मिलते जाएगा। अब बारी आती है घर बनाने की, पर उसको बनाने में तो बहुत ज़्यादा टाइम जाएगा ना, तो मैं तो यही रिकमेंड करूँगा कि जो विलेजर्स है ना कुछ दिन इन्हीं के घर में रहो। बट क्या ये आपको अपने घर में आने देंगे? अरे क्यों नहीं आने देंगे। Time for mine some diamonds. देखो आपके पास आयरन आर्मर है, आयरन टूल है, अच्छे हैं, बट जो डायमंड का आर्मर और डायमंड के टूल्स हैं वो और भी बहुत ज्यादा तगड़े हैं। पर आखिर डायमंड मिलेगा कहाँ पे? तो डायमंड ढूंढने के लिए हमें जाना पड़ता है जमीन खोद के बहुत ज्यादा गहराई में माइनिंग करने के लिए। और ध्यान रखना कि जब आप लोग माइनिंग करने जाओगे तो अपने साथ खूब सारा फूड, स्वॉर्ड, शील्ड, टॉर्च सब कुछ लेकर जाना, क्योंकि नीचे बहुत सारे मॉन्स्टर्स होते हैं, बहुत ज्यादा अंधेरा होता है और बहुत ज्यादा खतरा होता है। आप लोगों को सारे मॉन्स्टर्स का सामना करते हुए धीरे धीरे माइनिंग करते हुए नीचे जाते जाना है। और जैसे ही आप लोग वाई एक्सिस 12 पे पहुंचोगे तो आपको खजाना मिलना स्टार्ट हो जाएगा। पर यहाँ पे बहुत लावा होता है तो वाटर बकेट लाना, ताकि जितना भी लावा है उसको हम लोग बुझा दें। और लावा बुझाने के बाद टॉर्च लगा देना, वरना पीछे से कोई मॉन्स्टर आ जाएगा तो वो आपको बहुत गंदा मारेगा। और जब डायमंड मिले तो फुल मौज में उसे अपनी आयरन पिकैक्स से ही तोड़ना, वरना स्टोन या वुड से तोड़ोगे तो डायमंड आपको मिलने नहीं वाले। अब अगर आप लोग सही में डायमंड तक पहुंच जाओगे और उसे ले लोगे तो मुझे नहीं लगता मुझे आपको आगे कुछ बताने की जरूरत है, आप लोग सीख गए। बट हाँ, जाते जाते एक और बोनस टिप दे देता हूँ सिंपल सी, कि अगर आप लोग अब अपना घर बनाना चाह रहे हो ना, तो एक छोटा सा कोबल स्टोन जनरेटर बना लेना, जिसके लिए मैं बस लावा बकेट और वाटर बकेट चाहिए और दोनों को कुछ इस मैनर में डालना है। और यहाँ पर बैठ के आपको बस कोबल स्टोन तोड़ते रहना है, ये कभी नहीं खत्म होगा, आप जब तक इसे तोड़ोगे तब तक आपको स्टोन मिलेगा। ऑल राइट गाइस, तो उम्मीद आप लोग को आज के वाली सिंपल सी Minecraft की टिप्स फॉर beginners वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को जाके जरूर से लाइक करना, OMEN India के चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब करना, और मुझे कमेंट्स में जरूर बताना कि क्या इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग डायमंड्स तक पहुंच के डायमंड आर्मर या फिर डायमंड का कोई भी टूल बना पाए या फिर नहीं। ऑलराइट गाइस, मिलते हैं एक और बढ़िया सी टिप्स एंड ट्रिक्स की खतरनाक वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।